हेलो एवरीवन, तो आज हम eutropin 4 iu injection के फुल डिटेल डिस्कस करेंगे। यह बहुत इंपॉर्टेंट इंजेक्शन है, तो इस वीडियो को आखिरी तक देखें। तो Eutropin injection 4 IU recombinant human growth hormone है, जिसके अंदर जिसको हम somatotropin भी बोलते हैं। somatotropin क्या है? ये growth hormone है जो ह्यूमन में ओवरऑल बॉडी ग्रोथ के लिए ये वेरी इंपॉर्टेंट हार्मोन है। ये ह्यूमन में पेप्टाइड फॉर्म में प्रेजेंट होता है। ये एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से इसका सिक्रीशन होता है जो ब्रेन में प्रेजेंट होती है। एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड ब्रेन में प्रेजेंट होती है, पेप्टाइड फॉर्म में इसका सिक्रीशन होता है इस हार्मोन का। ये हार्मोन ओवरऑल बॉडी की ग्रोथ करवाता है। यह हार्मोन सेल का रिप्रोडक्शन और सेल रीजनरेशन की प्रोसेस को स्टिमुलेट करता है। आप, आपके सेल से टिश्यू बनेंगे, टिश्यू से ऑर्गन बनेंगे और ऑर्गन से ओवरऑल बॉडी की ग्रोथ होगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। ये हार्मोन ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाइल्डहुड, बच्चों की ग्रोथ, टिश्यू और ऑर्गन को मेंटेन के लिए ये हार्मोन वेरी इंपॉर्टेंट है। somatotropin को और भी कई यूज़ है, जैसे maintain, build and repair healthy tissue in the brain and other organ. Somatotropin घाव, वुंड इंजरी को जल्दी हील अप करता है, घाव को जल्दी भरता है। एक्सरसाइज के बाद जो टूटी हुई मसल्स टिश्यू होती है उसको रिपेयर करता है और जो एक्स्ट्रा फैट आपके बॉडी टिश्यूज़ में इकट्ठा हो जाता है उसको बंद करता है और ग्लूकोज लेवल को भी मेंटेन करता है। इसके और भी कई यूज़ है, लेकिन अभी तक इसको आइडेंटिफाई नहीं हुआ है। अब हम पेशेंट को इसका ट्रीटमेंट कब देते हैं? जब पेशेंट के ग्रोथ फेलर हो जाती है, जब उनकी ग्रोथ रुक जाती है, growth hormone डेफिशिएंसी होने लगती है, जब उनका somatotropin एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रीशन कम हो जाता है, intestinal disorder, short bowel syndrome में देते हैं, एचआईवी जैसे डिजीज़ में भी हम somatotropin को देते हैं, और अगर आपका जल्दी वेट लॉस होता है तो हम उसमें भी इसका यूज़ करते हैं। somatotropin बच्चों में हाइट को बढ़ाने के लिए और कुछ डिसऑर्डर में भी दिया जाता है, जैसे Noonan syndrome, Turner syndrome and idiopathic short stature. Noonan syndrome में ये एक रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है जिसमें बच्चों की हाइट रुक जाती है और उनका चेस्ट, चेस्ट शेप भी अनयूजुअल होने लग जाता है, उसमें हार्ट डिफेक्ट्स भी होने लगते हैं। टर्नर सिंड्रोम ये भी एक रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है जो सिर्फ गर्ल्स में पाया जाता है। इस सिंड्रोम में उनकी हाइट में प्रॉब्लम हो जाती है, उनकी हाइट शॉर्ट रहती है। somatotropin इंजेक्शन को आईएम और सबक्यूटेनियस दिया जाता है, ये as directed by your physician. इसका डोज आपके कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है, आपकी एज, वेट और डिजीज़ पर। वैसे एडल्ट में इसको adult human growth hormone deficiency में इसका जो डोज लगता है वो zero point zero zero four M G पर के जी होता है।
इसे सबक्यूटेनियस वंस अ डे, एक ये zero point zero zero four M G once a day इसे एक दिन में लगाया जाता है सबक्यूटेनियसली। इसका सेवन डेज़ का जैसे डोज होता है zero point zero four M G per K G per week. हम इसे सिक्स और सेवन डेज़ में डिवाइड कर लेते हैं। अब हम बात करते हैं somatotropin इंजेक्शन जो ह्यूमन रिकॉम्बिनेंट इंजेक्शन है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है। इसके वजह से कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं जैसे headache, nausea, vomiting, fatigue, muscles pain और वीकनेस, जो दूसरे इंजेक्शन में, दूसरे टेबलेट्स में और ये जो growth hormone है उनमें ये नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट्स पाए जाते हैं। अगर आपको इसके अलावा कोई एक्स्ट्रा साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो आप अपने डॉक्टर के साथ इसे शेयर कर सकते हैं। ये इंजेक्शन आपको सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन पर ही अवेलेबल होगा क्योंकि ये growth hormone है। इसके लो इसका लोग इलीगल भी यूज़ कर सकते हैं जल्दी ग्रोथ और हाइट बढ़ाने के लिए। अब हम बात करते हैं इस इंजेक्शन के प्रिकॉशंस क्या हैं। प्रिकॉशंस में आपको ये बात ध्यान रखनी है, अगर आपको growth hormone रिलेटेड एलर्जी है तो इस इंजेक्शन का यूज़ नहीं करें। या आपके डॉक्टर एलर्जी इस इंजेक्शन में कुछ इनएक्टिव इंग्रेडिएंट हो सकते हैं जैसे बेंजाइल अल्कोहल और meta aerosol found in some brands. ये कुछ इंडिकेशंस है जो आपको ध्यान रखना है। आपको अपनी full detail, full medical histories आपको अपने डॉक्टर के साथ शेयर करनी है अगर आपने कोई non prescription drug and prescription drug ली हो। सो, ये तो छोटी छोटी सी डिस्क्रिप्शन थी somatotropin इंजेक्शन के growth hormone से इंजेक्शन के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए for the more upcoming videos. Thank you so much for watching this video.